हेलो फ्रेंड्स, अस्सलामुअलैकुम। तो क्या हाल है आप लोगों के? तो हाजिर हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तो आज हमारे किचन में बनने जा रहा है gola kabab. तो आइए देखते हैं इस इंटरेस्टिंग और मज़ेदार से gola kabab की रेसिपी। और हाँ, रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो gola kabab बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है वन किलोग्राम यानी एक kg mutton का कीमा। आप चाहें तो चिकन के कीमे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप अच्छे से वॉश कर लें और इसे आप एक स्ट्रेनर में रख दें ताकि इसका जो सारा एक्सेस वाटर है वो स्ट्रेन हो जाए। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखें। तो इस कीमे को हम ट्रांसफ़र कर देंगे एक मिक्सी के जार में। अगर आपके पास फूड प्रोसेसर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ पाउडर्ड मसाले। मैंने यहाँ पर लिया है टू टीस्पून कुटी हुई धनिया, जो साबुत धनिया होती है ना, उसे हमने क्रश कर लिया है। Two teaspoon garam masala powder, one teaspoon jeera powder, one teaspoon कुटी हुई लाल मिर्च जिसे हम चिली फ्लेक्स भी कहते हैं, और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने लिया है चाट मसाला पाउडर। वन टीस्पून हमने यहाँ पर लिया है सौंठ पाउडर यानी अदरक का पाउडर, ड्राई ginger powder. अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी नहीं होती है, और वन टीस्पून हमने यहाँ पर नमक का इस्तेमाल किया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। अब इन सारे इंग्रेडिएंट को हम ऐड कर देंगे मिक्सी के जार में कीमों के साथ। और साथ ही अब हम इसमें ऐड करेंगे birista यानी तली हुई प्याज। एक मीडियम साइज़ की प्याज को हमने यहाँ पर birista कर लिया है। इस birista की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, ऊपर मैं इसका लिंक दे रही हूँ, आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से धनिया और पुदीने के पत्ते, इसे आप बारीक चॉप कर लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबलस्पून बेसन। बेसन को जो है वो आप हल्का सा रोस्ट कर लें। वन टेबलस्पून हम इसमें कॉर्नफ्लावर और corn starch ऐड कर देंगे। वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का paste, इसे भी हम ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबलस्पून कच्चे पपीते का paste. अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी मीट टेंडराइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइक कचरी पाउडर। इससे जो है वो हमारा मीट अच्छे से टेंडराइज होगा। और अगर आपके पास कचरी पाउडर भी नहीं है तो फिर आपको इसे दो से तीन घंटे के लिए मैरिनेट करके रखना होगा। लेमन जूस हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून। अब एक लास्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड कर देंगे, लास्ट बट not least. मैंने यहाँ पर two tablespoon melted butter लिया है यानी मक्खन। अगर आपके पास butter नहीं है तो फिर आप oil का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर आपके कीमों में फ़ैट है तो फिर आप इसे अवॉइड कर दें, लेकिन अगर आपने फ़ैट वाला कीमा नहीं लिया है तो फिर आपको मक्खन डालना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आपको मक्खन ऐड नहीं करना है तो फिर आप अपने कीमों में जो है वो फ़ैट डलवा लें।
और अब हम इसे जो है वो पीस लेंगे। बहुत ही बारीक हमें इसे पीसना है, ज़रा भी आप इसे मोटा ना रखें, बिल्कुल बारीक इसे हमें पीसना है।
और हाँ, इसी में हम तीन से चार हरी मिर्चें भी इस्तेमाल कर लेंगे। मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें।
तो यहाँ पर जो हमने कीमा है वो पीस लिया है, बिल्कुल बारीक हमने इसे पीसा है। आप देख सकते हैं कितना बारीक हमने इसे पीसा है। इसी तरह आपको बिल्कुल बारीक इसे पीस लेना है, बिल्कुल ही बारीक सा। और इस कीमे को जो है वो बिल्कुल साइड साइड कर लें और बीच में ऐसे रख दें फॉइल की प्याली। अगर आपके पास फॉइल की प्याली नहीं है तो फिर आप नॉर्मल कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चारकोल यानी कोयला और उस पर हम थोड़ा सा butter डाल देंगे। आप चाहें तो oil का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और फ़ौरन से आप इसे कवर कर दें और इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हमारे कबाबों में जो है वो एक स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए। तो यहाँ पर हमारे कबाब का जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया। इसे हमने रेस्ट के लिए नहीं रखा क्योंकि हमने इसमें पपीते का paste डाला था। अगर आपने नहीं डाला है तो आप इसे दो से तीन घंटे के लिए रेस्ट के लिए ज़रूर से रखें। अब कबाब बनाने के लिए हम अप्लाई कर लेंगे हाथों पे थोड़ा सा तेल और हम एक छोटा सा पोर्शन ले लेंगे कीमे का और उसे इस तरह से हाथों से गोल करते हुए जाएंगे। हम इसे बनाएंगे स्ट्रॉ से। इन केस आपके पास स्ट्रॉ नहीं है तो फिर आप पेंसिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बिल्कुल गोल हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम इस पर इंसर्ट करेंगे एक स्ट्रॉ और स्ट्रॉ इंसर्ट हम जैसे ही करेंगे तो ये ऊपर जो आप देख रहे हैं थोड़ा कबाब का मिक्सचर है उसे आप निकाल लीजिएगा और फिर से आप इसे गोल गोल कर लें, क्योंकि ये gola kabab है ना तो इसको तो गोल होना लाजमी है। तो अच्छे से आप गोल कर लें और निकाल लें। देख सकते हैं कितना परफेक्ट हमारा जो gola kabab है वो रेडी हो गया है। तो देखा आपने कितना आसान है इस gola kabab को बनाना, कितना परफेक्ट ये gola kabab बना है। ऐसे ही हम सारे कबाब को शेप दे देंगे। तो यहाँ पर हमारे जो gola kabab हैं वो रेडी हो गए हैं। अब हम चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में। और एक पैन में हम oil डाल देंगे, तकरीबन हाफ कप oil जब गर्म हो जाएगा तब हम सारे जो gola kabab हैं उसे प्लेस कर देंगे एक एक करके। एक ही साथ आप बहुत सारे कबाब मत डालिएगा। गैस की फ्लेम जो है वो हम मीडियम ही रखेंगे। इन कबाबों को जब आप गरम तेल में डालें तो फ़ौरन से आप इसे पलटे ना, छुएं ना, क्योंकि ये बिखर जाएंगे। थोड़ा सा वेट करें और उसे पकने दें एक साइड में। तो दो से तीन मिनट के बाद आप इसकी साइड चेंज कर लें। इन कबाबों को हमें गोल्डन होने तक पकाना है, दोनों साइड से ये गोल्डन हो जाएं तब तक। ये कबाब जो है वो गल जाएंगे क्योंकि हमने इसमें जो है वो पपैये का paste डाला था, तो ये टाइम नहीं लेंगे। अगर आपने नहीं डाला है तो फिर आपको इसे कवर करके पकाना होगा क्योंकि वो गलेंगे नहीं। तो दो से तीन मिनट के लिए आप इसे एक साइड में पका लें और फिर दूसरी साइड आप दो से तीन मिनट के लिए पका लें। तो यहाँ पर जो हमारे gola kabab हैं वो फ्राई हो चुके हैं बहुत ही अच्छे से, दोनों साइड से ये गोल्डन हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब हम जो है वो इन्हें निकाल लेंगे।
तो यहाँ पर जो है हम वो सारे गोला कबाब्स को निकाल लेंगे, क्योंकि हमारे gola kabab जो हैं वो बिल्कुल परफेक्टली कुक हो गए हैं। तो सारे आप निकाल लीजिए। तो लीजिए तैयार है यहाँ पर हमारे मज़ेदार से gola kabab. ये जो कबाब है वो बहुत ही मज़े के लगते हैं, बहुत ही मज़ा आता है इनको खाकर। और ये जो कबाब हैं वो अंदर से भी बिल्कुल परफेक्टली कुक हुए हुए हैं, आप देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं ये अंदर से। तो आप इसे चटनी के साथ सर्व कीजिए। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे लगी इस gola kabab की रेसिपी। और हाँ, अगर आपने इस रेसिपी को ट्राई किया है तो इसकी पिक्चर आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं Instagram पर, नीचे उसका लिंक है। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक आप इस gola kabab को एंजॉय कीजिए।